Hello everyone, तो friends, आज मैं आपको sleeve में gum lace लगाना बताऊंगी, तो ये हमारी इस तरीके की lace है, जो samosa lace होती है, triangle lace भी बोल सकते हैं आप, तो ये इस तरीके से हैं, और ये sleeve है, तो sleeve length जो है पूरी 17 inch है, पर हमें जो ready sleeve चाहिए, वो 15.5 inch ही चाहिए, तो 1.5 inch folding का extra लिया हुआ है, तो इस lace को लगाना बहुत ही आसान होता है, तो ये देखे, ये हमारी sleeve है, ये उल्टी है, और इस तरीके से सीधा कर लेंगे हम sleeve को, और 1.5 inch हमने folding का छोड़ा है, तो यहाँ पर 1.5 inch पर एक निशान लगा लेंगे, इसको सीधा कर लेंगे, तो इस तरीके से मैंने सीधा कर लिया है, अब यहाँ पर ये lace जो आपको इस तरीके से रखना है, ये देखे, ये जो इसका triangle है, वो इस तरफ रखना है, और उल्टा करके lace को रखना है, और जितना दिखाना है, ये line के इधर होना चाहिए, जितना भी आपको दिखाना है, तो इस तरीके से रखोंगी, और एक से लाई लगा लेंगे, अब ये folding का जो हमने कपड़ा छोड़ा था इसको, एक बार fold करना है, फिर ये इस तरीके से, जो अब इस लाई लगाती है, उसी के उपपर रखके, इस लाई लगा देनी है, तो अब इसको इस तरीके से कर लेंगे, और एक यहाँ पर इस लाई लगा लेंगे, तो फ्रेंट देखिए, लग चुकी है और बहुत ही आसान होता है ये लगाना, और इस तरीके से आप गुम पाइपिंग भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने ये लेस लगाई है, तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, थाइब देखिए, तो इस वीडियो में,